हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ बोरे आलू की सब्ज़ी बनाने की बिल्कुल नई और लाजवाब सी रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ, जिसे बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान है। ये खाने में बहुत ही tasty होते हैं। इसे एक बार आप ज़रूर ट्राई करना, आपके घर में सभी को पसंद आने वाला है। ये इतना ज़्यादा tasty होता है ना, जो बोरा आलू नहीं भी खाते होंगे वो आपसे मांग मांग के खाएँगे। तो देर न करते हुए रेसिपी बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले यहाँ पे मैंने हाफ़ के जी बोरा और दो नेनुआ और दो आलू लिया है। सबसे पहले एक बोरा को लेना है, इस तरह साइड को तोड़ के अलग कर लेना है, इस तरह तोड़ लेना है, सबको किनारे का रेशा हटा देना है। अगर किनारे का रेशा रह जाता है तो खाने में सब्ज़ी में मुंह में आता है तो अच्छा नहीं लगता है। तो देखिए इसी तरह मैंने बना लिया है। तो इसी तरह सारे बोरे को बना लेंगे। देखिए सारा बोरे को मैंने बना लिया है और नेनुआ को छील लिया और आलू को भी छील लिया है और सबको अच्छे से धो लिया। अब आलू को कट कर लेंगे, बड़े टुकड़ों में काटेंगे और यहाँ पे नेनुआ को भी रफली काट लेना है। तो देखिए इसी तरह मैंने आलू और नेनुआ को काट लिया है। अब इसको लेके चलते हैं गैस की तरफ। यहाँ पे गैस पे एक कढ़ाई चढ़ा दी, एक छोटे चम्मच Oil डालेंगे। इसमें जब Oil गर्म हो जाएगा थोड़ा सा इसमें मेथी के दाने और एक चुटकी हींग डालेंगे। जब मेथी चटक जाएगा तब यहाँ पे पहले आलू डाल के इसको फ्राई कर लेंगे। और सबको मैंने पहले ही धो लिया है सारे सब्ज़ी को। और यहाँ पे एक मिनट इसको अच्छे से फ्राई करने के बाद अब यहाँ पे जो बोरा को मैंने बना के रखा था और इसके अंदर डाल देना और थोड़ा सा नमक, नमक अभी ज़्यादा नहीं डालेंगे और इसको फ्राई कर लेंगे। जब तक वो फ्राई हो रहा है एक छोटी सी तैयारी करेंगे। एक छोटा कटोरी लिया है, यहाँ दो चम्मच दही डालेंगे। दही को अच्छे से फेंट लेना है, देखिए इस तरह का रहना चाहिए। आधी चम्मच Haldi dust, आधा चम्मच Lal mirch dust, एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच ज़ीरा पाउडर, आधी छोटी चम्मच ब्लैक पेपर, सबको इसका पेस्ट तैयार करना है। तो देखिए ये पेस्ट रेडी हो गया, इसी तरह का रहना चाहिए। अब इसे रखेंगे साइड में। यहाँ देखिए एक मिनट में ये अच्छे से फ्राई हो गया है बोरा आलू। अब क्या करना, इसको एक प्लेट पे सारे बोरा आलू को निकाल लेंगे। तो देखिए सारे बोरा आलू को मैंने निकाल लिया। फिर उसी कढ़ाई में दो चम्मच तेल डालेंगे। जब तेल गर्म हो जाएगा आधी चम्मच मेथी के दाने डालेंगे। जब चटक जाएगा तो एक चुटकी हींग डालेंगे। हींग है तो ज़रूर डालना, इससे फ्लेवर भी अच्छा आता है और डाइजेशन में भी हर हेल्प मिलता है। यहाँ पे दो चम्मच लहसुन का पेस्ट डालेंगे और चला इसको कवर कर देंगे, उड़े नहीं मसाला। और उसके बाद यहाँ पे चला लेंगे और एक छोटे प्याज का पेस्ट बना लिया है वो डालेंगे, उसको भी डाल के चला लेंगे। और यहाँ पे एक बड़े साइज़ टमाटर का पेस्ट बना लिया वो डालेंगे और थोड़ा सा नमक डालेंगे, टेस्ट के अनुसार नमक डाल लीजिएगा और चला लिया। यहाँ पे मैंने लहसुन जो डाला है, लहसुन का पेस्ट एक पोटी लहसुन को मैंने पीस लिया था तो दो चम्मच हुआ था। डाल के इसको कवर कर देंगे। कवर करके इसको एक मिनट इसकी भुनाई कर लेंगे, यानी इसका पानी सूख जाएगा। तो देखिए इसका पानी सूख गया है। तो मैंने जो दही में डस्ट डाल के जो पेस्ट बनाया था मसाला का वो डाल देना है, पूरा पोंछ के अच्छे से डाल दीजिएगा।
और उसके बाद यहाँ पर अच्छे से इसको भून लेना है इस मसाले में डाल के। और जब ये हल्का सा भुना जाएगा तो यहाँ पे आधी छोटी चम्मच Lal kashmiri dust डालेंगे। इससे तीता नहीं होगा, लेकिन हाँ हमारा सब्ज़ी का कलर बहुत ही प्यारा सा हो जाएगा। डाल के इसको भून लेना है। और जिसमें मैंने मसाला रखा था ना पेस्ट बना के, उससे बस थोड़ा सा दो चम्मच पानी डाल देंगे। पानी अभी ज़्यादा नहीं डालेंगे। मिक्स करके कवर कर देंगे मीडियम आंच पे एक मिनट के लिए। एक मिनट फिर मैंने कवर हटाया है। इसको भुनाई करना है, मीडियम आंच पे इसकी भुनाई कर लेना है। जब तक मसाला का कच्चापन दूर ना हो जाए तब तक भुनाई कर लेना। इसको भुनने में चार से पाँच मिनट लग जाता है। तो देखिए ये भुना चुका है, किनारे किनारे ऑयल भी छोड़ चुका है। तो एक दफ़ा अच्छे से चला लेंगे और यहाँ पे इसका कच्चापन मसाले का दूर हो चुका है। अब यहाँ पे जो फ्राई किया हुआ बोरा आलू है वो डाल के एक मिनट अच्छे से इसकी भुनाई कर लेना है। तो यहाँ पे बोरा आलू डाल के एक मिनट इसको अच्छे से मैंने भून लिया है। अब यहाँ पे जो Nenwan मैंने काट के रखा था ना वो डाल देंगे। आपने तो बोरा आलू कई तरह से बनाए होंगे, एक दफ़ा इस तरह से बना के देखिएगा, आपको बहुत ज़्यादा ही पसंद आने वाला है। इसमें Nenwan डाल के बनाने से टेस्ट थोड़ा सा अलग लेवल का आ जाता है, थोड़ा सा मिठास आ जाता है Nenwan का और सब्ज़ी डिफरेंट टाइप का लगेगा। तो आप एक दफ़ा ज़रूर ट्राई कीजिएगा। इसमें थोड़ा सा धनिया पत्ती डाल के इसको मैंने कवर कर दिया था। फिर मैंने कवर हटा के फिर इसकी भुनाई कर लेना है। इसमें पानी अभी नहीं डालना है, जो Nenwan मैंने डाला है ना वो पानी छोड़ेगा, उसी में ये गल जाएगा। तो धीमे आंच पे इसको छोड़ देना है। धीमे आंच पे मैंने तीन से चार मिनट इसको छोड़ दिया था। देखिए पानी सूख चुका है, इसकी भुनाई भी हो चुकी है। बीच में मैंने एक दो दफ़ा चला लिया था और ये नब्बे परसेंट गल चुका है, दस परसेंट और गलेगा। तो क्या करना है, यहाँ पे आधा कप पानी डालेंगे। पानी ज़्यादा नहीं डालेंगे क्योंकि मैं भुना रख रही हूँ। अगर आपको तरी वाला रखना तो ज़्यादा पानी ऐड कर देना। पानी डाल के इसको अच्छे से इसको चला लेंगे। देखिए थोड़ा सा और मैंने डाल दिया, यानी आधा कप पानी इसमें डाल दिया है। अब ऊपर से कटा हुआ थोड़ा सा धनिया पत्ती डाल देंगे, इसको कवर कर देंगे दो मिनट के लिए मीडियम आंच पे। तो देखिए दो मिनट में मैंने कवर हटाया तो हमारा बहुत ही ज़्यादा tasty झटपट बनने वाला बिल्कुल डिफरेंट स्टाइल का बोरे आलू की सब्ज़ी बन के रेडी हो गए है। तो इसे आप रोटी चावल जिसके साथ भी खाओगे खाने में बहुत ही ज़्यादा tasty लगता है। और इसे बनाने में दस मिनट लगता है दोस्तों, तो दस मिनट में सुपर tasty सब्ज़ी रेडी हो जाता है। तो I hope आज की बोरे आलू की सब्ज़ी की recipe आपको अच्छी लगी होगी। ज़रा सा भी अच्छी लगी तो इसे लाइक करना, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना। चैनल पर अगर नए आए हैं तो इसे ज़रूर से सब्सक्राइब कर लीजिएगा।